पिंगला स्वदशां प्राप्ता वृक्षोकव्यसनार्तिदा मानसो गेत संताप क्लेश भ्रमणदामतः। दोस्तों, पिंगला की दशा में जब पिंगला का ही अंतर होता है तो रोग शोक होने लगते हैं, अनेक प्रकार के व्यसन शरीर में आदतें खराब होने लगती हैं, पीड़ा शरीर में उत्पन्न होने लगती है, चोट इत्यादि के चांसेस बन जाते हैं। मन में मन जो है एक जगह टिकता नहीं है, मन में अनेक प्रकार के उद्वेग और टेंशन और एक्साइटमेंट उल्टे सीधे कामों के लिए होता है। संताप और काम को करने के बाद पश्चाताप, संताप होता है और अनेक प्रकार के कलेश को देखना पड़ता है। पिंगला में जब धान्य की दशा आती है, अंतर्दशा आती है, तो धन, धान्य, पुत्र, भोग, विलास और ये सारी चीजें मिलने लगती है। अनेक प्रकार से धन आने लगता है, पुत्र भी बात मानते हैं, पुत्री से भी जो है शारीरिक सुख प्राप्त होता है, यानी कि अच्छी बातें और आपका कहना मानते हैं, आपको सुख प्राप्त होता है। भोग अनेक प्रकार के आपके जीवन में आने लगते हैं, अनेक प्रकार के विलास आपको करने को मिलते हैं और आपको इष्ट सिद्धि इस समय प्राप्त होती है। जो भी आप कार्य करते हैं वो सारे कार्य पूर्ण होते हैं। उपवन और स्त्री में सुख हो, होना संभव होता है यहाँ पर। तो दोस्तों, इस प्रकार से जो है यहाँ पर शुभ फल की प्राप्ति होती है। पिंगला में जब ब्राह्मणी की अंतर्दशा आती है तो ऐसे व्यक्तियों का अधिकतर चांसेस ऐसे बनते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होने के चांसेस बन जाते हैं और विदेश इत्यादि जैसी जगहों पर जाने को का मौका मिलता है या चले जाते हैं किसी कारणवश। घर, गांव, नगर आदि परिजनों की हानि भी हो सकती है। कोई परिजन जो है आपसे दूर जा सकता है, परिजन की कोई मृत्यु इत्यादि जैसी जो समाचार है वो प्राप्त हो सकते हैं। और परिवार में, कुटुंब में कलह, कलेश, झगड़ा इत्यादि के योग बन जाते हैं। पिंगला में भद्रिका का अंतर जब आता है दोस्तों, तो हमेशा इस दशा के अंतर्गत कल्याण की भावना मन में जगती है और सभी जगह से कल्याण भगवान का आशीर्वाद बना रहता है। स्थानांतरण भी हो जाता है, एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होने के चांसेस बन जाते हैं। पुत्र, बेटा, बेटी परिवार से बहुत अच्छा लाभ और मन संतोष जैसे कार्य बच्चे करते हैं, आपका मन संतोष हो जाता है। शरीर को अनेक प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं। व्यापार इत्यादि, नौकरी इत्यादि में बहुत अच्छा लाभ होता है और ये जिंदगी जो है इस समय बहुत अच्छी चलती है। पिंगला में जब उल्का की अंतर्दशा आती है तो उस समय बंधुओं में विछोह हो जाता है, आपसी झगड़ा हो जाता है, कोई टेंशन पैदा हो सकती है। राजा कानून के द्वारा पीड़ा कष्ट प्राप्त हो सकता है, पनिशमेंट प्राप्त हो सकती है। चोर के द्वारा कोई मूल्यवान वस्तु का हरण हो सकता है, चोर इत्यादि से कोई नुकसान को आपको झेलना पड़ सकता है और समाज में झगड़े, फिसाद, इस प्रकार की कोई ना कोई प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो सकती है। पिंगला में जब सिद्धा की अंतर्दशा आती है तो व्यक्ति के अंदर आध्यात्मिकता बढ़ने लगती है, मंत्र पूजा इत्यादि जैसे का वो यूज करने लगता है, यंत्रों में सिद्धि आने लगती है, धन और धान्य अचानक से बढ़ने लगता है और जो है श्वास प्रमेह का भी भय इसमें होता है। श्वास जैसे रोग और प्रमेह यानी कि मधुमेह जिसे शुगर इत्यादि कहते हैं, ये सारी इस तरह की बीमारियां भी शरीर के अंदर पैदा हो सकती हैं। पिंगला दशा में संकटा की जब दशा आती है, अंतर्दशा आती है, तो धन की हानि होने लगती है। एक्सीडेंट एक्सीडेंटल जैसे केसेस सामने आ जाते हैं, अपने शरीर को नुकसान हो जाता है, घर परिवार वाले किसी को नुकसान होने के चांसेस इस प्रकार से होते हैं। रोग भी होने लगते हैं, कई प्रकार के रोग होते हैं, ऐसे रोग जो जल्दी से जाते नहीं हैं और अचानक से मन में जो है भय जैसी कोई चीज बन जाती है, भय, डरा हुआ, सहमा हुआ व्यक्ति रहने लगता है। कानून के द्वारा पनिशमेंट, सजा या इस तरह का कोर्ट कचहरी का कोई मामला सामने आ सकता है। शत्रुओं के द्वारा भय बना रहता है और काफी कष्ट में, संकट में जीवन इस समय चलता है। पिंगला में मंगल की अंतर्दशा हो तो दोस्तों, पिंगला में मंगला की अंतर्दशा जब आती है तो अनेक प्रकार के रोग उत्पन्न हो जाते हैं। काफी पैसा, धन धान्य जो है रोग में खर्च हो जाता है, अननेसेसरी पैसा जो है खर्च होने लगता है। किसी अपने का या अपने आ, किसी अपने का शोक हो जाता है, मृत्यु की सूचना मिल सकती है या शरीर में आपको बहुत ही भयानक रोग होने लगते हैं, मोह बढ़ने लगता है और अचानक कोई अकारणवश ही जो है कोई डर, भय, पीड़ा मन में उत्पन्न हो जाती है और शरीर की हानि भी, आयु की हानि भी होने लगती है। दोस्तों, ये था पिंगला योगिनी दशा का फल और उसके अंतर्दशाओं का फल जो मैंने आपसे कहा। इसमें उपाय के रूप में जब किसी की खराब दशा हो तो उपाय के रूप में आप हमें फ़ोन कर सकते हैं और आपकी कुंडली का एनालिसिस किया जाएगा और उसके बाद में उपाय जो हमारे द्वारा यहाँ पर होते हैं वो आप करवा सकते हो और उपाय में उपाय करके निश्चित ही आपको अभयप्रद होगा और आपको सुख शांति सुख शांति यहाँ पर मिलेगी उपाय करने से। और आप जो है हमें कॉल कर सकते हैं हमारे स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर।